एक समय पर दुनिया पर राज करने वाले ब्रिटेन के लिए आज सबसे बड़ी राहत की खबर है। खबर ये कि ब्रिटेन से अलग नहीं होगा स्कॉटलैंड। आपको बता दें कि 32 राज्यों में वोटों की काउंटिंग इस वक्त जारी है, जिसमें से 26 नतीजे आ चुके हैं। 26 में से 22 राज्यों ने ब्रिटेन के पक्ष में वोटिंग की है। अभी तक केवल 4 राज्यों ने ब्रिटेन से अलग होने के लिए वोटिंग की है। ये साफ हो गया है कि स्कॉटलैंड के लोग ब्रिटेन से अलग नहीं होना चाहते हैं, स्वतंत्र राज्य स्कॉटलैंड बने ये नहीं चाहते हैं। और अभी तक आए नतीजों के मुताबिक 60% लोगों ने ब्रिटेन के साथ रहने पर मोहर लगाई है, जबकि 40% लोगों ने अलग होने के लिए वोटिंग की है।
No, 44,442.
आपको बता दें कि सुबह से ही ये वोटिंग जारी है भारतीय समय अनुसार, और आज इस बात का फैसला होने जा रहा है कि Scotland United kingdom का हिस्सा बना रहेगा या फिर एक आजाद मुल्क के रूप में दुनिया के सामने आना चाहेगा।
There were 58 rejected ballot papers. The reasons for rejection are as follows. Want of official mark, none.
307 साल पुराने इस Union का भविष्य अभी फिलहाल ballot box में बंद है, voting जारी है और counting में करीब 60% लोग ये कह रहे हैं कि वो स्कॉटलैंड को अलग देश का दर्जा नहीं देना चाहते हैं।
Voting in favour of both answers, 5. Writing or mark by which voter could be identified for the East Ayrshire Council area.
अगर Scotland वासी अपने देश की आज़ादी के पक्ष में फैसला देते हैं, जो कि फिलहाल नहीं दिख रहा है, तो Scotland 24 March 2016 को एक आज़ाद मुल्क बन जाएगा।
Ladies and gentlemen, before I leave this platform, I would want to take the opportunity on behalf of you all to thank the staff who have conducted and operated the poll here in East Ayrshire, to thank all of the staff here in the counting
साथ ही आपको ये बता दें कि Scotland के ब्रिटेन में बने रहने या स्वतंत्र देश बनने के लिए जनमत संग्रह के नतीजे आने शुरू हो चुके हैं।